तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को Real Teen Patti app से पैसा कैसे निकालना है, यानी कि Withdrawal कैसे करना है, इसके बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों आप सभी के सामने Live Proof पैसा Withdrawal भी करके दिखाने वाला हूं, लेकिन पैसा Withdrawal करने से पहले जो है आपको यहाँ पे गेम खेलकर पैसा जो है वो कमाना पड़ता है। उसके बाद उस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आप सभी को Live Proof Game खेलकर पैसा विन करके दिखाऊंगा, उसके बाद उस पैसे को मेरे बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूं। तो बस दोस्तों जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहना। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को एक सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर कर लेना।
तो फ्रेंड्स।
अगर आप भी Real Teen Patti app को डाउनलोड करना चाहते हो तो इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन में आपको अकाउंट्स बना लेना है। उसके बाद थोड़ा पैसा यहाँ पे आपको फ्री में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको गेम खेलने के लिए जो है थोड़ा पैसा यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा, जैसे कि 100 रुपया, 200 रुपया, 500 रुपया आप अपने मर्जी से ऐड कर सकते हो। अभी आप देख सकते हो मेरे अकाउंट में 792 रुपीज है। इसी पैसे से मैं आप सभी को गेम खेलकर दिखाने वाला हूं। जितना भी पैसा विन होगा उस पैसे को मेरे बैंक अकाउंट में विड्रॉ भी करके दिखा दूंगा। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे आपको बहुत सारी गेम जो है वो देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप कोई भी गेम खेल सकते हो और पैसा विन कर सकते हो। अभी आप देख सकते हो ये रॉकेट वाला गेम यानी कि क्रैश गेम, इस गेम को मैं खेलने वाला हूं। इसके लिए इस गेम को ओपन कर लिया। दोस्तों इस गेम को कैसे खेलना है आप देख सकते हो। सबसे पहले आपको अमाउंट सिलेक्ट करना है, जैसे कि 50 रुपए, 100 रुपए, 500 रुपया आप अपने मर्जी से सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैंने 50 रुपए सिलेक्ट किया, यहाँ पे 50 रुपया लगा देता हूं। आप देख सकते हो 50 रुपया मैंने लगा दिया। अब ये टाइम खत्म हो जाएगा, उसके बाद रॉकेट उड़ना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हो रॉकेट उड़ना स्टार्ट हो चुका है। बस आपको क्या करना है, रॉकेट को ब्लास्ट होने से पहले यहाँ पे आपको कैश आउट करना है, तो आपको आपका पैसा जो है वो विनिंग हो जाएगा। आप देख सकते हो 1.79 पे रॉकेट क्रैश हो गया और मेरा 50 रुपए का लॉस्ट हो गया, क्योंकि यहाँ पे मैंने कैश आउट नहीं किया, इसके लिए मेरा पैसा जो है वो लॉस्ट हो गया। अभी आप देख सकते हो 50 रुपए वापस यहाँ पे मैंने लगा दिया है। इस बार दो गुना पे यहाँ पे मैं कैश आउट करने वाला हूं। दो गुना पे, दो गुना पे 50 रुपए का 100 रुपए मुझे मिल जाएगा। अभी आप देख सकते हो 1.20 पे रॉकेट क्रैश हो गया और मेरा 50 रुपए का वापस लॉस्ट हो गया। 100 रुपए का तो यहाँ पे मेरा लॉस्ट हो गया। एक बार फिर से आप सभी के सामने 50 रुपया लगा देता हूं और आप देख सकते हो दो गुना तक जाने तक यहाँ पे मैं वेट करूंगा। जैसे ही रॉकेट दो गुना पे पहुंच जाएगा यहाँ पे मैं कैश आउट कर लूंगा। अभी आप देख सकते हो टाइम खत्म हो गया, रॉकेट उड़ना स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों ये रॉकेट को क्रैश होने से पहले आपको कैश आउट करना होता है, तो आपका पैसा जो है वो विनिंग हो जाता है। जैसे कि आप दो गुना पे कैश आउट करोगे तो दो गुना आपको कैश यहाँ पे मिल जाएगा। आप देख सकते हो दो गुना पे मैंने कैश आउट किया, 109 रुपीज यहाँ पे मुझे मिल गया। मैंने कितना पैसा लगाया था, 50 रुपया, 109 रुपीज मिला, यानी कि 59 रुपीज का यहाँ पे मेरा प्रॉफिट हो गया। अगर यहाँ पे मैं चार गुना पे कैश आउट करता तो पचास रुपए का मुझे दो सौ रुपए यहाँ पे मिल जाता, तो टू हंड्रेड रुपीज जो है मेरा प्रॉफिट हो जाता। इस तरह से आप जितना भी लेट कैश आउट करोगे, जैसे कि दस गुना पे कैश आउट करोगे तो दस गुना कैश आपको यहाँ पे मिल जाता है, अगर दो गुना पे करोगे तो दो गुना कैश यहाँ पे आपको मिल जाता है। एक लास्ट बार आप देख सकते हो पचास रुपए वापस यहाँ पे मैं लगा देता हूँ। इस बार जो है दो गुना तक यहाँ पे मैं वेट करूंगा। दोस्तों यहाँ पे मैं पचास रुपए और बढ़ा देता हूँ। आप देख सकते हो सौ रुपए यहाँ पे मैंने लगा दिया है, रॉकेट उड़ना स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही रॉकेट दो गुना पे आ जाएगा यहाँ पे मैं कैश आउट कर लूंगा तो सौ रुपए का दो सौ रुपए मुझे मिल जाएगा। तो सौ रुपए का सीधा सीधा मेरे अकाउंट में जो है वो प्रॉफिट हो जाएगा। आप देख सकते हो वन पॉइंट सेवेंटी नाइन पे रॉकेट क्रैश हो गया और हंड्रेड रुपीज का जो है यहाँ पे लॉस्ट हो गया। तो दोस्तों इस गेम में तो मेरा थोड़ा लॉस्ट हो गया, इसके लिए यहाँ से जो है वो मैं बैक आ जाता हूँ। आप देख सकते हो एग्जिट टू लॉबी किया और यहाँ से बैक आ गया। आप देख सकते हो मेरे अकाउंट में अभी भी सिक्स हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज है। तो अभी मैं दूसरा गेम खेल लेता हूँ क्योंकि इस गेम में तो मेरा लॉस्ट हो गया। अभी आप देख सकते हो विंगो लॉटरी, इस गेम को ओपन कर लेता हूँ। ओपन कर लिया दोस्तों, ये गेम भी बड़ा ही सिंपल है। यहाँ पे बस आपको जानना है इसमें कौन से कलर का बॉल आएगा, ग्रीन कलर का या रेड कलर का या ये पर्पल कलर का। आप देख सकते हो टाइम खत्म हो गया, रेड कलर का बॉल आ गया। रेड कलर में चार नंबर आया तो चार नंबर यहाँ पे विनिंग कर गया और रेड कलर वाला यहाँ पे विनिंग कर गया। ऐसे ही आपको जानना है, उस पर पैसा लगाना है। पैसा कैसे लगाना है, यहाँ पे भी आपको अमाउंट ऐसे सिलेक्ट करना है। जैसे कि हंड्रेड रुपीज मैं लगा देता हूँ ग्रीन वाले पे, ग्रीन वाले पे हंड्रेड रुपीज लगाया और दोस्तों आप देख सकते हो एक नंबर और तीन नंबर वाले पे दस दस रुपया लगा देता हूं। अभी टाइम खत्म हो गया, आप देख सको ग्रीन कलर आना चाहिए। आप देख सकते हो ग्रीन कलर आ गया, एक नंबर वाले पे दस रुपए का और ग्रीन कलर वाले पे सौ रुपए का विनिंग हो गया। टोटल आप देख सकते हो दो सौ नब्बे रुपए यहाँ पे मुझे मिल चुका है। आप देख सकते हो एक ही बार में मैंने सारा का सारा पैसा कवर कर लिया, साथ में प्रॉफिट भी आ चुका है। अभी आप देख सकते हो पचास रुपए में लगा होगा ग्रीन कलर वाले पे और एक नंबर, तीन नंबर, पांच नंबर और ये आठ नंबर, यहाँ पे भी मैंने पैसा लगा दिया है। अभी टाइम खत्म हो चुका है। तीन नंबर आ गया, ग्रीन कलर वाले पे पचास रुपए का विनिंग हुआ और तीन नंबर वाले पे दस रुपए का। वापस आप देख सकते हो इस बार मुझे एक सौ नब्बे रुपए यहाँ पे मिल गया। दो बार गेम खेला, दोनों बार विनिंग हो गया। एक लास्ट बार आप देख सकते हो पचास रुपए में लगाऊंगा रेड कलर वाले पे, आप देख सकते हो रेड कलर वाले पे पचास रुपया लगाया। अभी आप देख दस रुपया लगाऊंगा यहाँ पे, दो नंबर, चार नंबर और यहाँ पे छह नंबर, बीस बीस रुपए यहाँ पे मैंने लगाया। आप देख सकते हो रेड कलर आना चाहिए, आप देख सकते हो ग्रीन कलर आ गया। इस बार जो है वो मेरा लॉस्ट हो गया क्योंकि मैंने रेड कलर वाले पे पैसा लगाया था और यहाँ पे ग्रीन कलर आ गया, तो इस बार जो है वो मेरा लॉस्ट हो गया। लेकिन दो बार यहाँ पे मेरा विनिंग हो गया था। अभी आप देख सकते हो यहाँ से एग्जिट टू लॉबी करके यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ। अभी आप देख सकते हो मेरे अकाउंट में सेवन हंड्रेड नाइनटी सिक्स रुपीज अभी भी है। तो इस पैसे को मैं मेरे बैंक अकाउंट में अभी ट्रांसफर करके आप सभी को दिखा देता हूँ, यानी कि पैसा विड्रॉल करके दिखा देता हूँ। तो पैसा बैंक में ट्रांसफर करने के लिए आपको क्या करना है, आपको विड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहां पे आप देख सकते हो विड्रॉ लेवल बैलेंस आपको चेक करना है कि कितना है। जैसे कि फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज है, तो इतना पैसा जो है वो मेरे बैंक अकाउंट में मैं ट्रांसफर कर सकता हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री हंड्रेड का ऑप्शन है, उसके बाद सीधा फाइव हंड्रेड रुपीज का ऑप्शन है, यानी कि यहाँ पे मैं थ्री हंड्रेड रुपीज जो है वो मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकता हूं। इसके लिए मैंने थ्री हंड्रेड रुपीज को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, विड्रॉ वाले ऑप्शन पे आपको इसे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहां से पैसा जो है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो चुका है। दोस्तों मैंने पहले से ही बैंक अकाउंट ऐड करके रखा था, इसके लिए बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन नहीं आया। आप पहली बार विड्रॉ करोगे तो आपको पहला जो है वो बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन आएगा, उसके बाद आप सबमिट करोगे तो ये पैसा जो है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। अभी आप देख सकते हो यहाँ से थ्री हंड्रेड रुपीज जो है वो मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो चुका है। अभी मैं आप सभी को चेक करके भी दिखा देता हूं। बस आपको विड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो रिकॉर्ड, तो इस पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री हंड्रेड रुपीज प्रोसेसिंग। तो दोस्तों ये एक मिनट नहीं तो पांच मिनट के अंदर पैसा जो है आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। इस तरह से आप जो है Real Teen Patti app में गेम खेलकर जो है वो पैसा कमा सकते हैं और उस पैसे को सीधा सीधा आप अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you दोस्तों।